Welcome. Welcome, my dear friends. Myself, Professor Dr. Rajendra Raghuvir Deshpande from Pune, Maharashtra State, India, would like to welcome you all in my Ayurveda Academy YouTube channel. आज हम एक दवा लेने वाले हैं कि जिसका नाम है Mansh Pachak vati. वैसे तो आपने देखा होगा कि मैंने ऑलरेडी ये रस पाचक वटी का Drug Review अपलोड किया है, रक्त पाचक वटी का भी किया है। तो अभी इस तरह से हर एक धातु, आयुर्वेद बोले तो दोष, धातु और मल, ये शब्द आपको बिल्कुल याद होने ही चाहिए या उसका अर्थ मालूम होना चाहिए। दोष का मतलब होता है वात, पित्त, कफ, जो बायो एनर्जीज हैं हमारे शरीर में, जो सप्त धातु हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये सेवन बॉडी टिश्यूज हैं। और मूत्र, पुरुष और स्वेद, urine, stool and the sweat, these are the waste products. So ये हर एक धातु का अपना अपना कार्य होता है, अपनी अपनी पोजीशन होती है। फिलहाल उसकी क्वांटिटी और क्वालिटी बरकरार रखने के लिए उनका जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है हर एक धातु के हिसाब से वो बहुत अच्छा होना चाहिए। जब भी उसमें कुछ आम वगैरह निर्माण हो जाता है, टॉक्सिन्स आ जाते हैं, तो वो उस धातु में खराबी बन जाती है। तो वो खराबी दूर करने के लिए, मतलब हर एक धातु की खराबी दूर करने के लिए, रस धातु की बात है तो रसपाचक वटी अवेलेबल है, रक्त दुष्टि की बात है तो रक्तपाचक वटी अवेलेबल है, मांसपाचक मतलब मांस धातु की बात की है तो मांसपाचक वटी। तो आज हम चर्चा करेंगे कि ये Mansh Pachak vati है क्या, इसमें कंटेंट्स क्या है, उसका उपयोग कैसे करते हैं और किस तरह से इसका अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। ठीक है, तो you know that I am MD in Ayurvedic medicine and MD in Ayurvedic physiology. For paid online consultation and paid online BMS classes, you can definitely WhatsApp me on 9226810630। तो मेरे प्यारे दोस्तों, चालू करते हैं Mansh Pachak vati के। अभी देखिए, मांस शब्द जो है ना लिखा हुआ, तो उसका स्पेलिंग हर एक अलग अलग तरीके से कर सक, कर सकते हैं। जैसे कई कई लोग एम ए एम ऐसे करते हैं, कई लोग एम ए एन ऐसे करते हैं। यहाँ पर नीचे देखिए आप एम एन एस एच मांस भी किया है। तो हर एक का अर्थ एक ही है, वो मांस धातु से निगडित ये सब चर्चा चल रही है। तो हमारे शरीर में पहला रस धातु है, दूसरा रक्त धातु है, मतलब आहार पचन हो जाने के बाद आहार रस बनता है और उसके द्वारा एक सीक्वेंशियली ऑल the धातु आर फॉर्म. हर एक जो ऐसे आ, क्या बोलते हैं ना, चेन बना के ये धातु बन जाते हैं केदार कुल्या न्याय के हिसाब से। तो मांस धातु सीक्वेंस की सोचा जाए तो देखा जाए तो ये थर्ड मतलब तीसरा धातु है हमारे शरीर में। इसका महत्वपूर्ण कार्य ऐसा है कि जैसे हर एक धातु का श्रेष्ठ कर्म वाग्भट ने बताया है, हाँ, प्रीणनम जीवनम लेपः स्नेहो धारण पूरणे गर्भोत्पादश धातु नाम श्रेष्ठम कर्म क्रमास्मृतम। घबराइए मत, इसका अर्थ मैं बताने वाला हूं। तो मांस धातु का सर्वोत्तम कार्य है हाँ, प्रीणन, जीवन और लेपन। लेपन का मतलब होता है कवरिंग। ये मसल टिश्यू होता है ना, बाइसेप यहाँ पर है, ट्राइसेप, ये कवर करते हैं अंदर वाले जो हड्डियां हैं, अंदर वाले जो नसें हैं, उसके ऊपर एक लेपन जैसा ही उसका कार्य, कवरिंग। तो ये कवर और प्रोटेक्शन, संरक्षण भी करता है। तो यहाँ पर देखा लिखा हुआ है लेपन, कवरिंग। इसमें पैथोलॉजी, ये मांस धातु में कौन सी कौन सी तकलीफ हो सकती है, तो एक तो मांस वृद्धि हो सकती है, मतलब पैथोलॉजिकल एक्सेस, मांस क्षय का मतलब पैथोलॉजिकल डेफिशिएंसी, और मांस दुष्टि मतलब उसमें खराबी हो जाने के कारण, आम ज्यादा होने के कारण। तो इसमें मांस धातु का जब ज्यादा डेफिशिएंसी होती है तो weight loss हो सकता है। जैसे कि आप जानते हैं कि last stage of the cancer यहाँ पर लिखा हुआ है, कैंसर की आखिरी अवस्था में, एचआईवी या एड्स की आखिरी अवस्था में बॉडी बिकम्स स्किनी, मतलब पूरी हड्डी और स्किन उसके ऊपर दिखाई देती है, कहीं भी मांस चला जाता है, तो मांस क्षय हो गया, मसल डेफिशिएंसी हो गई और weight loss हो गया। मांस धातु का अलग एक फंक्शन है मूवमेंट। ये जो मैं हाथ पैर हिलाता हूं तो हड्डियां भी होती है, ये बोनी जॉइंट्स भी होती है, और उसके साथ साथ मांस धातु वो मूवमेंट के कार्य में बहुत मदद करता है। तो जब हम मांस धातु की परीक्षा करते हैं तो क्या-क्या देखते हैं, उसका न्यूट्रिशन मतलब पोषण कैसा हुआ है, उसका टोन, संवहन, उसके जो एक क्या बोलते हैं ना, कंसिस्टेंसी कैसी है, उसकी पावर कैसी है, उसमें रिफ्लेक्सेस कैसे है, ये सब असेसमेंट कर, परीक्षण, मांस धातु का जब परीक्षण करना है तो ये हमें देखना पड़ेगा। और इसमें किसी भी प्रॉब्लम है, किसी भी पॉइंट में प्रॉब्लम है तो आप Mansh Pachak vati का जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब मांस मसल धातु का जो पोषण है वो कम है, उसका टोन अच्छा नहीं है, उसकी पावर अच्छी नहीं है, उसके में रिफ्लेक्सेस कम ज्यादा हो गए हैं, तो आप Mansh Pachak vati का जरूर इस्तेमाल करेंगे as a supportive medicine. This can not be, ये प्राइमरी मेडिसिन नहीं है, सपोर्टिव मेडिसिन हमेशा रहती है, अलग अलग बाकी के भी आपको मेडिसिन या परहेज रखना पड़ता है। मांस और कफ धातु का बहुत नजदीक वाला संबंध है, दोनों भी पार्थिव है। तो मांस धातु का पोषण करना है तो न्यूट्रिशियस फूड, आपको सकस आहार जिसको बोलते हैं, पूरे के पूरा होलिस्टिक फूड आपको लेना पड़ेगा। उसमें ज्यादातर प्रोटीन जो है, प्रोटीन्स, उसकी मात्रा अच्छी होनी चाहिए। ये Mansh Pachak vati जो है वो मांस वृद्धि में काम आएगी। मांस क्षय, ये वृद्धि और क्षय का मतलब होता है pathological excess and pathological deficiency, और दुष्टि का मतलब होता है कि आम की वजह से, टॉक्सिन्स की वजह से उसमें खराबी होना। आगे चलते हैं, Mansh Pachak vati में क्या कंटेंट्स है कि जो हमें मदद करते हैं। जो पटोल है, त्रिफला है, मुस्ता है, निम्ब है और कुटज, एक पांच महत्वपूर्ण द्रव्य उसमें है। पटोल जो है वो ज्यादातर वात नाशन का काम करता है ड्यू टू द उष्णवीर्य। तो जहां भी आपको मसल में, स्नायु में दर्द होता है तो ये पटोल आपको काम आता है Mansh Pachak vati के अंदर। त्रिफला जो है वो दीपन पाचन कराता है, लैक्सेटिव एक्शन है, और मतलब टट्टी को अच्छी हो जाएगी, आपकी अग्नि जो सुधार लाएगी, पचन हजम हो जाए, खाना हजम हो जाएगा, और एंटी एजिंग भी है, मतलब जो भी डीजनरेटिव चेंजेस होते हैं हमारे शरीर में, क्षय हो जाता है धीरे धीरे करके, मतलब हमारी एज के हिसाब से वो कम हो जाएगा, उसकी जो प्रोसेस है वो रोकने में यह त्रिफला मदद करता है। रसायन बोला है, टॉनिक बोला है उसके। मुस्ता जो है, नागरमोथा बोलते हैं उसको, ये नंबर वन आम पाचक है। आम का मतलब होता है जब आहार अच्छी तरह से खाना हजम नहीं होता तो एक प्रकार का विष तैयार होता है, उसका आयुर्वेद ने नामकरण किया है आम पैदा होता है। तो आम का नाश करने के लिए मुस्ता काम आता है।
निम्ब जो है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी काम करता है, जैसे कि मायोसाइटिस की शिकायत है, जहां भी मांस धातु में सूजन आ जाएगी तो उसमें ये एंटी इन्फ्लेमेटरी सूजन कम करने के लिए निम्ब काम करेगा। एंटी इन्फेक्टिव भी है, आप तो जानते हैं। कुटज जो है ना वो एंटीऑक्सीडेंट है, एनाल्जेसिक वेदना कम करेगा, डीजनरेशन कम करेगा, क्षय कम करेगा और सूजन भी कम करेगा। तो ऐसी ये घटक द्रव्य है। ये ज्यादातर Mansh Pachak vati के जो यूजफुलनेस है वो प्रोटीन मेटाबॉलिज्म करेक्ट करेगा। हमारे शरीर में प्रथिनों की जो चयापचय की प्रक्रिया होती है तो वो करेक्ट करने में ये Mansh Pachak vati काम करेगी। It reduces the symptoms like the skin tags in various diseases including अर्श। अर्श भी एक तरीके का ब्लड वेसल्स जो है उसका फुगीरपन आ जाता है, जिसको बवासीर हम कहते हैं, उसमें ये काम करेगा। और मांस धात्वग्नि मांद्य जहां पर होता है, आयुर्वेद ने कहा है कि हमारी सेंट्रल जो डाइजेशन कैपेसिटी है उसका उसका पावर है वो जाठराग्नि। धातु के स्तर पर जो अग्नि काम करते हैं, डाइजेशन का काम करते हैं, उसका बोलते हैं धात्वग्नि। और पंच महाभूत जो हैं पृथ्वी आप तेज, उनका हजम करने वाली जो अग्नि है उसका नाम है पंचभूताग्नि। तो ये Mansh Pachak vati useful in both the types of diseases, जिसको बोलते हैं संतर्पण और अपतर्पण। मतलब मांस धातु का कुछ प्रॉब्लम ओवर न्यूट्रिशन के साथ भी हो सकता है और अपतर्पण मतलब अंडर नरिशमेंट से भी हो सकता है। This formulation Mansh Pachak vati जो है वो दीपन पाचन काम कराती है, इंप्रूव्स अग्निवर्धन का काम करती है, संग्राही है, मतलब ये reduces the secretion of the body tissues and nourishes the muscle very well. मतलब उसका जो लिक्विड वेस्ट पार्ट है क्लेद निकाल देती है और मांस मांस धातु का जो टोन है वो अच्छा बना देती है, ताकत बढ़ाती है, न्यूट्रिशन बढ़ाती है और improves the tone and power of the muscle and helps in the weight gaining process. तो Mansh Pachak vati का इंडिकेशन कहां कहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं? Number one, hypertrophy of the muscle, ज्यादा पैथोलॉजिकल उस, उसमें आकार या उसका वॉल्यूम बढ़ गया, सेल्स की संख्या बढ़ गई तो ये काम करेगा। Atrophy of the muscles, muscles की ज्यादा डेफिशिएंसी हो गई तो भी ये काम करेगा। दोनों तरीके से काम करेगा क्योंकि मेटाबॉलिक करेक्ट होने से दोनों तरीके से काम होता है। मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर्स, जो भी हमारी स्नायु की शिकायत होती है, स्नायु में दर्द होता है, मसल क्रैम्प्स होते हैं, अग्निमांद्य होता है और चर्मकिल मतलब वॉर्ड्स जैसी शिकायत होती है, यहाँ पर ये काम करेगा। इसका जो टैबलेट है वो 250 मिलीग्राम का है, two tablet two times a day लेना है आपको ल्यूकवार्म के साथ। ये आगे भी मैंने बताया है। तो ये देखिए यहाँ पर आप फिलहाल देख सकते हैं, इसका प्रेजेंटेशन जो है वो 100, 250 और 500 ग्राम 1 केजी का भी आपको पैकेट मिल सकता है। कई लोग बोलते हैं सर आप मेडिसिन हमेशा बताते हैं किधर लेना पता नहीं हमें, तो मैंने एक अच्छी तरह से एक चालू किया है कि आपको एक लिंक दे रहा हूं मैं, आपको तुरंत आप ऑनलाइन का, मतलब मंगवा सकते हैं, घर बैठे बैठे आपको दवा मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, Ayurveda Academy में बहुत सारे एक्सपर्ट डॉक्टर्स प्रोफेसर्स मौजूद है, तो आप किसी को भी कौन सी भी शिकायत है, आईटीपी, एनीमिया, डायबिटीज, मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम है, न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, तो हमें कंसल्टेशन के लिए पेड ऑनलाइन कंसल्टेशन सिर्फ हमारे पास है, तो nine two two six eight one zero six three फिर करें। और उसका साथ साथ एक ध्यान में रखिए कि जो भी मैं ड्रग्स की, मेडिसिन की बात करता हूं। सेल्फ मेडिकेशन मेरे को अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वैधानिक इशारा मैं देना चाहता हूं डिस्क्लेमर नाते से, कौन सी भी बीमारी में यथावश्यक यथाकाल वैद्यकीय सलाह लेना तो जरूरत होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक सब शेयर कर दीजिए और मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करते रहिए और press the bell button icon to get the intimation of the newly uploaded video. I am thank you very much and मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहे और खुश रहे। I wish all the best, take care and see you soon.